तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और आप सभी बढ़िया होंगे। और आज हम बात करने वाले हैं सहायक ग्रेड 3 जो परीक्षा होना है उसके सिलेबस के बारे में। याद रखें ना, पिछला वीडियो मैंने बनाया था कि फालतू का मेहनत मत कीजिए। सिलेबस वो चीज़ है जो आपको ना आपके पढ़ाई लिखाई का जितना सारा पुस्तक कापी है ना उसको बहुत सीमित कर देता है। सिलेबस पर आप जितना फोकस करोगे, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर पर जितना फोकस करोगे ना, उतना ज़्यादा ही आपका जो पढ़ाई लिखाई का जो कहना चाहिए संख्या है या पुस्तकों की संख्या है ना, उतनी ही सीमित होती जाएगी। और इस तरह से आप बहुत अच्छा से उसी चीज़ को पढ़ पाएंगे जो एग्जाम में पूछा जाएगा। संसार को पढ़ेंगे ना तो कुछ मिलने वाला नहीं है।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास कई सारे डॉक्यूमेंट है आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि क्या आ सकता है, क्या पूछा जा सकता है। और मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर भी है जो अभी जो महाधिवक्ता जो कार्यालय है वहाँ पर हुआ था। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इसको। ये जारी हुआ है बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट, बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट्स है। और यहाँ पर क्या है देख लीजिए सिलेबस में। लिखित परीक्षा के अंतर्गत सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य ज्ञान, तार्किक, कंप्यूटर आदि से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। अब ये प्रश्न तो हमने सिलेबस मिल गया। इन प्रश्नों का कहना चाहिए हार्डनेस लेवल कितना है, कितना कठिन आएगा या कितना सरल आएगा, कहाँ से किस लेवल से पूछा जा रहा है, इसकी जानकारी सबसे इंपॉर्टेंट है हमको जानना। आगे देख लीजिए, एक और ये जारी हुआ है, सरगुजा कोर्ट का विज्ञापन है। और यहाँ पर क्या बोला गया है, 50 प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे जिसमें प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर एक एक अंक निर्धारित करेंगे। तो यहाँ पर लिखित परीक्षा में व्यवहारिक ज्ञान, सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान आदि से संबंधित होगा। मूल बात वही है, सामान्य कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, सामान्य ज्ञान होना चाहिए और सामान्य हिंदी अंग्रेजी का। अब चलिए एक और सिलेबस में आपको बताता हूँ। याद रखें ये सभी सहायक ग्रेड 3 के हैं और स्टेनो के भी है, क्योंकि दोनों का एग्जाम में कोई विशेष अंतर नहीं होता है। एक और देख लीजिए, असिस्टेंट ग्रेड 3 का जो सिलेबस है 2023-24 पैटर्न, वो मैं बता रहा हूँ। यहाँ देख लीजिए, assistant grade 3 name of exam assistant grade 3, phase of exam है रिटर्न, कंप्यूटर टेस्ट और हिंदी टाइपिंग टेस्ट। चलिए language of examination Hindi, Hindi माध्यम में होगा। नेचर ऑफ क्वेश्चन 50 क्वेश्चन होंगे, multiple choice question. Total number of marks देखिए यहाँ पर 60 दिया है, ठीक है। तो कुछ जगह ये 60 हो रहा है, कुछ जगह 50 हो रहा है, और जब व्यापम लेता है तो 100 भी होता है, ठीक है। अब देख लीजिए मैक्सिमम मार्क कितना है, 100 है। और इसका सिलेबस मेन देखते हैं, general knowledge, knowledge of computer, general aptitude, general Hindi और जनरल इंग्लिश। सामान्य योग्यता पूछा जा रहा है, हिंदी इंग्लिश के इंग्लिश के जो विषय है, भाषा है, उसके संबंधित जो थोड़ा बहुत जानकारी पूछा जा रहा है। और सामान्य ज्ञान ये छत्तीसगढ़ का ज़्यादा पूछा जा रहा है, ठीक है। याद रखनी ये सामान्य ज्ञान है, करंट अफेयर्स नहीं है, दोनों में बहुत बड़ा फर्क होता है। अब चलिए ये जो विज्ञापन निकला था, आ, कहना चाहिए assistant grade 3 विधानसभा में, तो विधानसभा में जो विज्ञापन निकला था उसका देखते हैं, उसका सिलेबस क्या बोलता है। ये स्पष्ट यहाँ पर दे दिया गया है। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, तो देख लीजिए छत्तीसगढ़ का इतिहास, स्वतंत्रता आंदोलन, छत्तीसगढ़ का योगदान। अब आप लोग सोचिए 50 क्वेश्चन में कितना सारा दे पाएंगे आप, ये उतना डीप में नहीं जा रहा है और ये हम थोड़ी देर में देखने वाले हैं। कंप्यूटर में देख लीजिए, ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। अब चलिए जो इनका क्वेश्चन पेपर है ना, जो अभी हमारे पास है, उसको देखते हैं। तो क्वेश्चन पेपर यहाँ पर है, यहाँ देख लीजिए। सामान्य अध्ययन राज्य का सामान्य ज्ञान, ये क्वेश्चन जो है भारत का सामान्य ज्ञान है, ये है छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान है, इसको देख लीजिए, ये छत्तीसगढ़ का प्योर सामान्य ज्ञान है। भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य, ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। इंद्रावती की कौन सी है, तो ये सबरी होना चाहिए। गोदावरी नदी, मतलब नदी के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। आप ऐसा सामान्य ज्ञान पुस्तक लीजिए छत्तीसगढ़ का, जिसमें नदियों के बारे में बहुत आसान भाषा में आपके पास हो, या फिर इंटरनेट से आप सर्च कर लीजिए। वैसे मैं इस टाइप से मटेरियल जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देने वाला हूँ। गोदावरी नदी एवं महानदी प्रणाली कहाँ से अलग होती है, देख लीजिए नदी के दो तीन क्वेश्चन आ गए हैं। विद्युत का अधिक उत्पादन होने का कौन सा उद्योग इस राज्य में एकीकृत उद्योग में शामिल नहीं है, सही क्या है, ये तो भारत का सामान्य ज्ञान हो गया। अग्नि दो की मारक क्षमता है, ओजोन स्फीयर का निर्माण किससे होता है, तो ओजोन ओजोन से होता है। थोड़ा बहुत विज्ञान से पूछा जा रहा है। मैरी कॉम ने छठा विश्व चैंपियन स्वर्ण पदक जीतकर किस खेल में विश्व रिकॉर्ड बनाया है, तो क्या करती हैं, मैरी कॉम जो है मुक्केबाजी करती हैं। वाराणसी बंदरगाह निम्न से किस राष्ट्रीय जल मार्ग ये है, अभी अभी ये हुआ था, तो इसको आप थोड़ा करंट अफेयर से ले सकते हैं। अर्जुनगढ़ की गुफा गुफा स्थित है। ईब नदी का उद्गम कहाँ है। छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का गठन, मूल बात देखा जाए ना तो ये छत्तीसगढ़ का प्योर सामान्य ज्ञान है, इसमें इतना डीप में नहीं जाना है आपको। छत्तीसगढ़ का कहना चाहिए सांख्यिकी नहीं देखना है, छत्तीसगढ़ का पूरा वो कहना चाहिए आर्थिक सर्वेक्षण ये सब नहीं पढ़ना है, ज़्यादा डीप में नहीं जाना है। छत्तीसगढ़ के केवल जो एक सामान्य ज्ञान लीजिए जिसमें नदी है, लोग हैं, छत्तीसगढ़ की घटनाएं हैं, ये सभी वर्णित हो, ठीक है। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि मैं सबको कर लूँगा, ऐसा नहीं है। आप ये मान के चलिए 20 में आपको जो है 15 के आसपास जो है क्वेश्चन डील करना है। और दूसरी बात, आपको इसमें मेरिट नहीं लाना है, समझिए ना बात को। एक अनुपात तीस से अभ्यर्थियों को मेरिट से चुना जाएगा। तो पिछला जो अभी जो इसी का शायद तक हुआ था एग्जाम, इसमें मैक्सिमम नंबर छियालीस गया है और बत्तीस या तैंतीस लोगों, तैंतीस नंबर तक लोगों को कहना चाहिए मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन हो रहा है। सिलेक्शन का तात्पर्य उनको कौशल परीक्षा के लिए सिलेक्शन हो रहा है। बाकी इस परीक्षा में मिले नंबर का और कोई महत्व नहीं है। जो एक अनुपात तीस में होगा ना, उसमें आपको कहना चाहिए आप यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड हो, यही बात है। आपको पचास नंबर नहीं लाना है, आप प्रयास कीजिए पैंतीस प्लस करके। कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान तो ये बिल्कुल एकदम बेसिक है। इंटरनेट एजेंसी का मुख्य है, है ना, का मुख्य प्रोजेक्ट है। इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से फाइल दूसरे पर ले जाने की क्रिया क्या कहलाती है, एक्सप्लोरर किसके अंतर्गत आता है, सीडी रोम, ये देखिए एकदम बेसिक चीज़ें हैं बिल्कुल। तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल में भी तीन चार ऐसे जो है डॉक्यूमेंट डले हैं जो कंप्यूटर के बेसिक जानकारी देते हैं। मेरे खुद के चैनल में जो है पाँच छः वीडियो हैं।
और दूसरा, आप ऐसा कोई बुक भी ले लीजिए कंप्यूटर का जो बेसिक जानकारी बताए, क्लियर ना, बहुत ज़्यादा डीप में मत जाए, बहुत बड़ा पुस्तक मत लीजिएगा। सामान्य योग्यता ये भी एकदम गणित का एकदम जो है बेसिक लेवल है, आगे नहीं है। सामान्य हिंदी देख लीजिए, पुरुषवाचक सर्वनाम में उत्तम पुरुष के लिए प्रयुक्त होता है, सकर्मक क्रिया की प्रधानता होती है, में किसकी प्रधानता होती है, दोनों पदों की प्रधानता किस समाज में होती है, है ना भाई, स्पष्ट है द्वंद्व समास। नीलकंठ में कौन सा, तो कहने का तात्पर्य है आपको दसवीं लेवल के अनुसार से तैयारी करना है, उससे ज़्यादा नहीं। क्रिया पूछा जा रहा है तो क्रिया के भी बहुत सारे भेद होते हैं, है ना, वो सब नहीं इसमें पूछा जा रहा है। संधि पूछा जा रहा है, देख लीजिए, द्विअर्थी वाक्य का चयन कीजिए, मतलब दसवीं लेवल से ऊपर नहीं है। सामान्य अंग्रेजी में देख लीजिए, यहाँ पर कंजक्शन पूछा जा रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर भी कंजक्शन पूछा जा रहा है, पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछा जा रहा है, प्रीपोजिशन पूछा जा रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर भी प्रीपोजिशन पूछा जा रहा है, साइनोनिम पूछा जा रहा है, एंटोनिम पूछा जा रहा है, वो भी एकदम कोई कठिन नहीं है। फ्रेज का आपको अपोजिट वर्ड जो है ढूंढना है। A person who renounce the world and practice self discipline in order to attain salvation, choose the most one word substitution, one word substitution जो है पूछा जा रहा है। तो कहना चाहिए दसवीं लेवल से ऊपर नहीं है इसमें। और आप ये मान के चलिए आपका सामान्य ज्ञान जो है वो पंद्रह नंबर के पास पास वो बन जाए और बाकी सब मिलाकर आपको कहना चाहिए बीस नंबर मिल जाए। पैंतीस के आसपास अगर पहुंचते हैं तो आराम से आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे, बाकी सबसे कोई विशेष मतलब नहीं है। तो दोस्तों यही है पैटर्न, इसमें ज़्यादा कुछ आपको नहीं करना है, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना है। आपको इतना बड़ा पुस्तक लेना है जिसको आप पढ़ सको। कंप्यूटर का बेसिक जानकारी होना चाहिए। सामान्य ज्ञान छत्तीसगढ़ का, तो छत्तीसगढ़ में हम रहते हैं, बहुत सारा चीज़ तो हमको ऐसे ही पता रहता है और छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान ही ज़्यादा है। हिंदी अंग्रेजी बेसिक लेवल है, दसवीं स्तर से ऊपर का अंग्रेजी नहीं है। तो ये रहा सिलेबस। आपको किसी प्रकार से और कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। Thank you.